Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 25 फरवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। और ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है, किसी की सलाह से रास्ते जरूर मिलते हैं पर मंजिल तो खुद की मेहनत से ही मिलती है, तो इसीलिए अपनी मंजिल को पाने के लिए लगातार मेहनत आप करते रहिए। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who become the youngest player in the world to win the Rio Open Tennis ATP 500 title? Rio Open Tennis ATP 500 खिताब जीतने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं कार्लोस अल्काराज बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से हम बात करें तो 18 साल के स्पेनियार्ड कार्लोस अल्काराज ने ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में डिएगो स्वार्ट्समैन को हराकर रियो ओपन टेनिस का जो टाइटल है ये जीत लिया है और सातवीं वरीयता प्राप्त अल्काराज की तीसरी वरीयता प्राप्त स्वार्ट्समैन पर 6-4, 6-2 की जीत ने उन्हें 2009 में डिवीजन के गठन के बाद से सबसे कम उम्र का एटीपी 500 चैंपियन बना दिया है। चलिए लास्ट टॉप 5 टेनिस टाइटल्स की हम बात कर लेते हैं। Who has won the tennis tournament Argentina Open 2022? तो ये किसने जीता है? तो ये कैस्पर रूड ने जीता है। Who has won the tennis tournament Tata Open 2022 men's double title? ये किसने जीता है? तो ये राजकुमार रामनाथन और रोहन बोपन्ना ने के द्वारा जीता गया है। Who has won the tennis tournament Australian Open 2022 men's single title? तो ये राफेल नडाल ने जीता है। Who has won the women single grand slam title at Australian Open 2022? तो ये किसने जीता है? एशले बार्टी के द्वारा जीता गया है। Who has won the men's single title in Sydney Tennis Classical Tournament 2022? तो ये किसने जीता है? असलान कारात्सेव के द्वारा ये जीता गया है। तो ये लास्ट टॉप 5 टेनिस से रिलेटेड ये इंफॉर्मेशन थी, तो आप ये ध्यान रखिएगा। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, the Ministry of Education has approved the continuation of the Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan scheme for how long? शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान योजना को कितनी अवधि तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो ये दी है 31 मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी मिली है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। शिक्षा मंत्रालय ने बारह हजार नौ सौ उनतीस।
30.16 करोड़ के व्यय के साथ राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान योजना को 31 मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी दी है और योजना का नया चरण लगभग 1600 परियोजनाओं का समर्थन करेगा और 12,929.16 करोड़ रुपए के खर्च में से केंद्र 8,120.97 करोड़ रुपए और राज्य सरकार 4,808.19 करोड़ रुपए खर्च करने वाली है। और योजना के नए चरण को नई शिक्षा नीति की कुछ सिफारिशों को लागू करने के लिए डिजाइन किया गया है और योजना के नए चरण के तहत राज्य सरकारें लैंगिक समावेशन, इक्विलिटी पहल, व्यवसायीकरण और कौशल उन्नयन के माध्यम से रोजगार क्षमता में वृद्धि का समर्थन करेगी। तो ये कब तक के लिए मंजूरी दी है? 31 मार्च 2026 तक को इसको मंजूरी मिली है। चलिए राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान के बारे में हम बात कर लेते हैं। राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान 2013 के अंदर स्टार्ट हुआ था और ये राज्य सरकार के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को वित्त पोषण प्रदान करने के लिए एक केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित योजना है ये। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? राज्य संस्थानों की गुणवत्ता में सुधार करना और संबद्धता, शैक्षणिक और परीक्षा प्रणाली में सुधार सुनिश्चित करना इसका मेन उद्देश्य है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, who has become the new brand ambassador of Beti Bachao Beti Padhao scheme? Beti Bachao Beti Padhao योजना की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो ये बनी है तनिष्का कोटिया और रिद्धिका कोटिया बनी है। सी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल में हम इनके बारे में बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय शतरंज खिलाड़ी महिला फिडे मास्टर्स तनिष्का कोटिया और उनकी बहन रिद्धिका कोटिया को हरियाणा के गुरुग्राम जिले के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। और तनिष्का कोटिया ने 2008 में सबसे कम उम्र की शतरंज खिलाड़ी होने के लिए लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स जीता था और वे हरियाणा राज्य से ताल्लुक रखते हैं। और तनिष्का कोटिया 2019 में जारी अंडर 16 श्रेणी विश्व शतरंज महासंघ रैंकिंग में देश में दूसरे स्थान पर रही थी। और रिद्धिका कोटिया ने विश्व जूनियर शतरंज चैंपियनशिप 2020 सहित कई प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के बारे में हम बात करें तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जनवरी 2015 के अंदर स्टार्ट की गई थी। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो लैंगिक समानता और लड़कियों को शिक्षित करने के लिए महत्व को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। चलिए एम्बेसडर्स की बात हो रही है क्वेश्चन में, तो टॉप फाइव ब्रांड एम्बेसडर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। New brand ambassador of Khadi and handicraft of Bihar, तो ये मनोज तिवारी बने हैं। New brand ambassadors of agritech startup company Krishi network, तो ये कौन बने हैं? पंकज त्रिपाठी बने हैं। New brand ambassadors of Uttarakhand state, तो ये अक्षय कुमार बने हैं। New brand ambassadors of footwear company Bata India, तो ये दिशा पटानी बनी है।
Who has become the first brand ambassador of online insurance platform RenewBuy? तो ये कौन बने हैं? राजकुमार राव बने हैं। फोर नंबर क्वेश्चन है, where was the twenty fifth meeting of financial stability and development council held? वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की 25वीं बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये हुई है मुंबई, महाराष्ट्र के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। मुंबई में वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की 25वीं बैठक आयोजित की गई है और ये बैठक वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में हुई है। और परिषद ने एफएसडीसी के विभिन्न जनादेशों के साथ-साथ महत्वपूर्ण मैक्रो वित्तीय चिंताओं पर चर्चा की है, जो कुछ घरेलू और वैश्विक विकास के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुई है। और परिषद ने उन कदमों के बारे में भी इसके अंदर बात की है जो वित्तीय क्षेत्र को और विस्तारित करने और व्यापक आर्थिक स्थिरता बनाए रखते हुए आर्थिक विकास सुनिश्चित करने के लिए उठाए जाने की आवश्यकता है। और परिषद ने मुद्रा प्रबंधन परिचालन मुद्दों के बारे में भी बात की है और साथ ही एफएसडीसी उप समिति की गतिविधियों पर भी फोकस किया है। और वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद के बारे में हम बात करें तो सरकार ने वित्तीय बाजार नियामकों के सहयोग से वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की स्थापना की थी और ये वित्तीय स्थिरता बनाए रखने, अंतर नियामक समन्वय में सुधार और वित्तीय क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देने के लिए प्रणाली को स्थागत बनाने और मजबूत करने के लिए किया गया था। फाइव नंबर क्वेश्चन है, which has become the first state in India to launch night navigation mobile app in rivers? नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है असम बन गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नाइट नेविगेशन मोबाइल ऐप के बारे में हम डिटेल से बात कर लेते हैं। तो असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने गुवाहाटी असम के अंदर ब्रह्मपुत्र नदी पर नौका सेवाओं के लिए भारत का पहला नाइट नेविगेशन मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है और इसे राज्य परिवहन विभाग द्वारा आईआईटी मद्रास के प्रमुख वैज्ञानिक राजू के सहयोग से डेवलप किया गया था। और गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी के बीच इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट नौका की पहली रात की यात्रा 19 फरवरी 2022 को स्टार्ट हुई थी और मुख्यमंत्री ने राज्य परिवहन विभाग की 10 आधार आधारित संपर्क रहित सेवाओं का भी इसके अंदर शुभारंभ किया है ताकि सार्वजनिक सेवा वितरण को समय कुशल और बजट के अनुकूल बनाया जा सके। और सीएम ने धुबरी और सिलचर फेरी सेवाओं के लिए एक ई टिकटिंग प्रणाली भी इसके अंदर शुरू की। चलिए असम की हम बात कर रहे हैं तो असम की कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर है हेमंत बिस्वा शर्मा, गवर्नर है जगदीश मुखी, चीफ जस्टिस है सुधांशु धुलिया, नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो Kaziranga national park, Nameri national park, Manas national park और जो देहिंग पटकाई नेशनल पार्क है वो भी असम के अंदर सिचुएटेड है। और जो Majuli island is the world largest river island situated on the Brahmaputra river in Assam, तो ये भी असम के अंदर सिचुएटेड है। और जो कांजीरंगा नेशनल पार्क है जो एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। बिहू यहाँ का जो फेमस फेस्टिवल है असम का। टू नेबरिंग कंट्रीज की बात की जाए तो भूटान और बांग्लादेश है। 14 लोकसभा सीट्स है, 7 राज्यसभा सीट्स है, 126 यहाँ पे असेंबली सीट्स है। सेवन नेबरिंग जो स्टेट्स की बात करें तो वेस्ट बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम इसके नेबरिंग स्टेट्स के अंदर आते हैं। चलिए यहाँ पे ऐप्स की बात कर रहे हैं तो टॉप फाइव ऐप्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। Which organization has launched the Quit Tobacco app under the Commit to Quit campaign? तो ये किसने लॉन्च किया गया है? तो ये WHO के द्वारा लॉन्च किया गया है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और जो कोवा सीएचडी ऐप है to provide accurate information about corona virus, तो ये बनवारी लाल पुरोहित के द्वारा लॉन्च किया गया है। और जो साथी मोबाइल ऐप है to avoid fraud in stock market, तो ये सेबी के द्वारा, securities and exchange board of India के द्वारा लॉन्च किया गया है। Which state government has launch Apna Kangra जो ऐप है ये हिमाचल प्रदेश स्टेट के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। Who has launch the upgraded website of CGHS and my CGHS app for central government employees and pensioners, तो ये डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा लॉन्च किया गया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, in which district the first biodiversity park of Himachal Pradesh has been made? Himachal Pradesh का पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में बना है? तो ये बना है मंडी के अंदर बना है। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश को लुप्त प्राय हिमालयी जड़ी बूटियों के संरक्षण में अपना योगदान देने वाला पहला जैव विविधता पार्क मिला है और यह पार्क मंडी की बुलाह घाटी में बनने के लिए तैयार है। और एक करोड़ रुपए की लागत से हिमाचल प्रदेश के वन विभाग द्वारा राष्ट्रीय हिमालयन अध्ययन के तहत जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है। और पार्क का उद्देश्य क्या है? तो हिमालय में पाए जाने वाले विभिन्न औषधीय जड़ी बूटियों की गहन खोज करने के लिए शोधकर्ताओं के लिए नए अवसरों का विस्तार करने के साथ-साथ पर्यटन गतिविधियों को जोड़ना है जो विलुप्त होने के कगार पे है। तो ये कहाँ खोला गया है? हिमाचल प्रदेश के अंदर, मंडी के अंदर ये खोला गया है। चलिए हिमाचल प्रदेश से बात कर रहे हैं हम, तो इसकी हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला और चीफ मिनिस्टर यहाँ के हैं जयराम ठाकुर जो बीजेपी पार्टी से है और यहाँ के गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और यहाँ के चीफ जस्टिस है मोहम्मद रफीक। मेजर लेक्स की बात करें तो सूरजताल जो लेक है, नाको लेक है, रेणुका लेक है, चंद्रताल जो लेक है, खजियार लेक, मछियार लेक, भृगु लेक, ये सब कहाँ पे सिचुएटेड है? हिमाचल प्रदेश के अंदर है। मेजर पासेस की बात करें।
तो जो रोहतांग दर्रा है, शिपकिला दर्रा है, बारालाचा दर्रा है, वो हिमाचल प्रदेश के अंदर सिचुएटेड है। फोर यहाँ पे लोकसभा सीट्स है, थ्री राज्यसभा सीट्स है, सिक्सटी एट विधानसभा सीट्स है और स्टेट एनिमल है स्नो लेपर्ड यहाँ का स्टेट एनिमल है जो हिम तेंदुआ है। और स्टेट बर्ड की बात करें तो स्टेट बर्ड कौन सा है? जुजू राणा यहाँ का स्टेट बर्ड है। और स्टेट ट्री है देवदार। फोर नेबरिंग स्टेट है पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश यहाँ के नेबरिंग स्टेट है। और फोक डांस है छपेली, तंडा नाव यहाँ के फोक डांस में आते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है, where will lavender farming be started under the purple revolution aroma mission? बैंगनी क्रांति अरोमा मिशन के तहत लेवेंडर खेती को कहाँ शुरू किया जाएगा? तो ये किया जाएगा रामवन जम्मू कश्मीर के अंदर शुरू किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के अनुसार केंद्र सरकार जम्मू कश्मीर के रामवन जिले में बैंगनी क्रांति शुरू करने की योजना बना रही है और विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के माध्यम से C S I R I I I M के अरोमा मिशन के तहत लेवेंडर की खेती को बढ़ावा देकर बैंगनी क्रांति की योजना बनाई जाएगी और इसकी योजना टोडा और रियासी जिलों की तर्ज पर बनाई जाएगी। जिले के युवाओं की आय के स्रोत को बढ़ाने के लिए रामवन में लेवेंडर की खेती शुरू की जा सकती है और टोडा और रियासी में 500 से अधिक युवाओं ने बैंगनी क्रांति का लाभ उठाया और अपनी आय में इन्होंने वृद्धि की है। बैंगनी क्रांति के बारे में हम बात करें अरोमा मिशन के तहत, तो इस मिशन के तहत जम्मू कश्मीर के टोडा जिले में पहली बार किसानों को मुफ्त में लेवेंडर के पौधे दिए गए और जिन लोगों ने पहले लेवेंडर की खेती की थी उनसे पाँच से छह प्रति पौधे की दर से शुल्क लिया गया। और ये क्रांति आयातित सुगंधित तेलों से घरेलू किस्मों की ओर बढ़ते हुए घरेलू सुगंधित फसल पर आधारित कृषि अर्थव्यवस्था को समर्थन देने के लिए शुरू की गई थी। अरोमा मिशन के बारे में बात करें तो सी एस I R ने सुगंध उद्योग और ग्रामीण रोजगार के विकास के लिए कृषि प्रसंस्करण और उत्पाद विकास के क्षेत्र में वांछित हस्तक्षेप के माध्यम से सुगंध क्षेत्र में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से अरोमा मिशन को स्टार्ट किया है। एट नंबर क्वेश्चन है, which country has successfully test fired the new naval air defence system Sea Dome? किस देश ने नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सी डोम का सफल परीक्षण किया है? तो ये किया है इजराइल ने किया है। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो इजराइल ने सफलतापूर्वक एक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सी डोम का परीक्षण किया है, जिसका उपयोग इजरायली नौसेना के सी आर सिक्स श्रेणी के कॉर्वेट पर किया जाएगा। और सी डोम गाजा पट्टी से छोटी दूरी के रॉकेट और मिसाइलों को रोकने और नष्ट करने के लिए इजराइल की एक सभी मौसम की वायु रक्षा प्रणाली है और आयरन डोम का नौसैनिक संस्करण है ये। और सफल परीक्षण इजराइल राज्य की समुद्री संपत्ति की सुरक्षा के लिए इजरायली नौसेना की मिसाइल रक्षा प्रणालियों को और मजबूत करता है।
इसराइल के बारे में बात हो रही है तो Israel is located in the continent of Asia और इसकी कैपिटल है जेरूसलम। इसराइल की करेंसी है इजरायली शेकेल और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है नफ्ताली बेनेट, प्रेसिडेंट है इसाक हर्जोग और यहाँ की पार्लियामेंट को क्या बोलते हैं, नेसेट कहा जाता है। और इसराइल की सबसे लंबी जो नदी है यह है जॉर्डन नदी और इसराइल की सबसे लंबी जो माउंटेन रेंज है इसको क्या बोलते हैं, माउंट हेरमोन बोलते हैं। और सबसे ज्यादा जो यहूदी है ये कहाँ रहते हैं, इसराइल के अंदर मिलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है, which of the following country has recently launch its first hydrogen power train. निम्न में से किस देश ने हाल ही में हाइड्रोजन से चलने वाली अपनी पहली ट्रेन लॉन्च की है? तो ये की है जापान के द्वारा लॉन्च हुई है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। जापान ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन को लॉन्च किया है और इस अनावरण को देश के 2050 तक कार्बन न्यूट्रल बनने के लक्ष्य की दिशा में एक कदम के रूप में देखा जा रहा है और हाइड्रोजन से चलने वाली इस ट्रेन का मार्च में परीक्षण किया जाएगा और हाई बारी नामक दो कारों वाली इस ट्रेन की कीमत 35 मिलियन अमेरिकी डॉलर या 4 बिलियन येन से, से अधिक है और यह हाइड्रोजन ईंधन भरने पर 100 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड से 140 किलोमीटर या सत्तासी मील तक जा सकती है। और इस ट्रेन को पूर्वी जापान रेलवे ने हिताची और टोयोटा मोटर कॉरपोरेशन के सहयोग से डेवलप किया है। और जापान ने अपने डीजल बेड़े को ट्रेनों के इस हाइड्रोजन संस्करण से बदलने की योजना बनाई है और जापान उन्हें निर्यात करने पर भी विचार करेगा। 2030 के अंदर वाणिज्यिक सेवाएँ शुरू होने की उम्मीद है। टेन नंबर क्वेश्चन है, with which country India has signed the road map on blue economy and ocean governance agreement. Bharat ने किस देश के साथ नीली अर्थव्यवस्था और महासागर शासन पर रोड मैप समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं फ्रांस के साथ में किए गए हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से बात करें तो भारत और फ्रांस ने नीली अर्थव्यवस्था और महासागर शासन पर अपने द्विपक्षीय आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए एक रोड मैप पर हस्ताक्षर किए हैं। डॉक्टर एस जयशंकर 22 फरवरी को होने वाले इंडो पैसिफिक में सहयोग के लिए यूरोपीय संघ के मंत्री स्तरीय फोरम में भाग लेने के लिए 20 से 22 फरवरी 2022 तक फ्रांस की तीन दिवसीय यात्रा पर है और भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और उनके फ्रांसीसी समकक्ष जीन यवेस ले ड्रियन के बीच blue economy and ocean governance पर रोड मैप पर समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और ये साझेदारी के बारे में हम बात करें तो ये साझेदारी महासागरों की बेहतर समझ के लिए समुद्री विज्ञान अनुसंधान में सहयोग की संभावनाओं का पता लगाने में मदद करने वाली है और ये सुनिश्चित करेगी कि कानून के शासन के आधार पर महासागर एक वैश्विक सांचा और स्वतंत्रता और व्यापार का स्थान बना रहे हैं। और रोड मैप के दायरे में समुद्री व्यापार, नौसेना उद्योग, मत्स्य पालन, समुद्री प्रौद्योगिकी और वैज्ञानिक अनुसंधान, एकीकृत तटीय प्रबंधन, समुद्री पर्यावरण पर्यटन, अंतर्देशीय जलमार्ग और नागरिक समुद्री मुद्दों पर सक्षम प्रशासन के बीच सहयोग शामिल होगा। चलिए फ्रांस के बारे में हम बात करें। France is located in the continent of Europe और कैपिटल है पेरिस, करेंसी यहाँ पे यूरो है, प्राइम मिनिस्टर है Jean Castex. From which country India has bought Rafale aircraft, तो वो भी फ्रांस है। When did the French Revolution happen, तो ये हुआ था 1789 के अंदर। Where is the headquarter of UNESCO, तो ये भी पेरिस फ्रांस के अंदर सिचुएटेड है। Name of the parliament of France, तो नेशनल असेंबली यहाँ की पार्लियामेंट को बोलते हैं। What is the name of the international border between Germany and France, तो इसको बोलते हैं मैगिनोट लाइन। चलिए 24 फरवरी के जो एमसीक्यू है उनको हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, drug control general of India ने कितने साल तक के बच्चों के लिए कोरोना वैक्सीन कॉर्बेवैक्स को अंतिम मंजूरी दे दी है? तो ये दी है 12 से 18 साल के बच्चों के लिए। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का पहला केबल पुल कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ये जम्मू कश्मीर के अंदर बनाया जा रहा है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति एथलीट आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं एमा टेरहो बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, अड़तालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव 2022 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश के अंदर किया गया है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, बासमती चावल के बाद अब किस देश ने हिमालयी गुलाबी नमक को भौगोलिक संकेत के रूप में पंजीकृत करने का फैसला लिया है? तो ये लिया गया है पाकिस्तान के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, महेंद्र सिंह कान्याल को किस देश में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है सीरिया के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, विश्व चिंतन दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 22 फरवरी को। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर थ्री नियंत्रण मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है महाराष्ट्र के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। The founders the story of PayPal नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये लिखी गई है जिम्मी सोनी के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने पूर्वी ब्रिज सिक्स वायु अभ्यास शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है ओमान के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था आपके लिए कल का StudyGlows क्वेश्चन। भारतीय दूतावास ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर प्रदर्शनी कहाँ खोली है? तो ये खोली गई है बर्लिन के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
और यह है आज का आपके लिए StudyGlows क्वेश्चन। 2022 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी, वहां जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा। आपको सेशन पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कीजिएगा। कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के अंदर। Thank you.